भारतीय युवा कॉंग्रिस के 64 स्थापना दिवस पर अजमेर युवा कॉंग्रिस ने 1000 पोधे लगाने का लिया संकल्प दिनांग 9 अगस्त को भारती युवा कॉंग्रेस के 64 इस्थापना दिवस पर अजमेर युवा कॉंग्रेस ने जिला कॉंग्रेस मुख्याले पर युवा कॉंग्रेस का ध्वजा रोहन किया और भारती युवा कॉंग्रेस के राष्ट व्यापी अभियान एक पेड भारत के बविशे के लिए तैत व्रक्षारोपन कर इस अभियान की शुरुआत की जिनाद्दक्ष मोहित मलोत्रा ने बताया कि युवा कॉंग्रेस की स्थापना वर्ष 1960 में स्वर्गे इंद्रा गांधी के द्वारा की गई थी आज युवा कॉंग्रेस का 64 में स्थापना दिवस पर राष्ट्री अद्दक्ष शिरी निवास बीवी के आदिशा नुसार पूरे देश प्रदेश और चिले में स्थापना दिवस के कारक्रम आयोजित के जा रहे हैं अजमेर कॉंग्रेस मुख्याले पर युवा कॉंग्रेस और कांग्रेस पदादिक्यारियों सहित कॉंग्रेस शेहर अद्दक्ष विजय जैन और किशंगर विदायक विकास चौधरी के साथ अजमेर युवा कॉंग्रेस के साथियों ने बंदे मात्रम गान गाते हुए में सदीर सद्वावना बनाए रखने समाज की कुरुईतियों को दूर करने मैलाओं के सम्मान और छात्रहितों की रक्षा करने की शपत दिलाते हुए युवा कॉंग्रेस का चोछटवा सापना दिवस मनाया साथ ही युवा कॉंग्रेस का रास्टवया पिया भ्यान एक पेड भारत की भविश्य के लिए के तहत अजमेर युवा कॉंग्रेस एक हज़ार पोधे अजमेर शहर के सौंधरिया और पर्यावरन के लिए लगाएगी जिसकी शुरुआत आज स्थापना दिवस पर कॉंग्र के किशनगर विदायक विकास चौधरी और कॉंग्रेस शहर अजमेर युवा कॉंग्रेस पूरे शहर में एक पेड भारत की पविश्य के लिए कि तहतर लगाएगी इस मौके पर व्रक्षा रोपन का आर्कम आई जूत हुआ जिसमें युवा कॉंग्रेस के पतादिकारियो और वरिष्ट कॉंग्रेस जन विदायक विकास चौधरी शहर अद्यक्ष विजय जैन प्रदिश सचीव डॉक्टर सुनिल लारा नौरत गुर्जर अमोलक सिंग छाबडा निर्मल बैरवाल नरे सत्यावना सागर मीडा मनिश्योरसिया विपिन बैसिल शीतन जोनवाल पव प्रशांत कुमार और प्रकाश मंडावरा अधिस सेकलों के संक्या में युगा कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के पतादिकारी विकार करता मजूद रहे